अलावाद हाई कोट ने वैदिक फौरानिक संस्कृतिक महतव और समाजिक उप्योगिता को देखते हुए गाएं को राश्ट्य पशुर गोशित करने का सुझाव दिया है कोट ने कहा कि भारत में गाएं को माता मानते हैं ये हिंदू की आस्था का विशे है आस्था पर चोट से देश कमजोर होता है कोट ने कहा गौमास खाना किसी का मौलिक अधिकार नहीं है जीब के स्वाद के लिए जीवन का अधिकार नहीं चीना जा सकता है बूरी बिमार गाएं भी क्रिशी के लिए उपयोगी है इसकी हत्या की इजाज़त देना ठीक नहीं है ये भारते क्रिशी की रीड है कोट ने कहा कि पूरे विश्व में भारत की एक मात्र देश है जहां सभी संप्रदायों के लोग रहते हैं पूजा पधती बले ही अलग हो सोच सभी की एक है एक दूसरे के धर्म का आदर करते हैं कोट ने कहा कि गाएं को मारने वालों को छोड़ा तुगर अपराद कहोगा कोट ने संभल के जावेद की जमानत अरजी खारिच कर दी है यह आदेश ने आयमूर्टी शेखर कुमार यादब ने दिया है जमान अतरजी पर शास की अधिवक्ता है इसके पाल और एजी ए मिधिलेश कुमार ने प्रतिवात किया है फिलाल खिलेंदर सिंग की गाएं चुरा कर जंगल में अन्ने गाएं समित मार कर मा से कठा किये जाने का आरोप है 8 मार्च 2021 से जेलने बंध है शिकायत करता ने गाएं के कटे सिर से पहचान की है आरोपी मोटर साइकल छोड़ कर भाग गए है फिलाल के लिए सीडियो में इतना ही जादा जानकारी के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले